हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में फ़ोटो की साइज़ बदलना सीखेंगे। फ्रेंड्स, इसकी आवश्यकता हमें कब पड़ती है? जब कोई हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं या कुछ और ऐसी चीज़ है जो अप्लाई फॉर्म फिल करते हैं तो वहाँ पे हमारी फ़ोटो मांगी जाती है, या हमारी डॉक्यूमेंट की फ़ोटो मांगी जाती है, या हमारी सिग्नेचर की फ़ोटो मांगी जाती है कि आपकी ये सिग्नेचर की फ़ोटो अपलोड करनी है तो इसका साइज़ इतना होना चाहिए, या आपकी फ़ोटो का साइज़ इतना होना चाहिए, या आपकी जो डॉक्यूमेंट है उसका साइज़ इतना होना चाहिए। यानी इंची में मांगा जाता है कि आपकी साइज़, photo की साइज़ इतना इंच का होना चाहिए, या इतना mm का होना चाहिए, या इतना पिक्सल का होना चाहिए, या फिर इतना kb का होना चाहिए, कुछ इस तरीके का मांगा जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर कोई भी साइज़ आपसे मांगा जा रहा है, वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट का साइज़ इतना होना चाहिए तभी आप अपलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप अपनी फ़ोटो की साइज़ को कैसे रिसाइज कर पाएंगे, कैसे चेंज कर पाएंगे, आज वहीं इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं अपने फ़ोन में उस ऐप को इंस्टॉल कर लिया हूं जिससे हम अपने फ़ोटो को रिसाइज करने वाले हैं। उस ऐप को अपने फ़ोन में ओपन कर लेता हूं। ठीक है, आपको भी ओपन कर लेना है। हम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहाँ से इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जब आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने इस ऐप का आएगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है फ्रेंड्स, सबसे पहले उस डॉक्यूमेंट या फ़ोटो को आप सेलेक्ट कीजिए जिसका रिसाइज करना चाहते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे एक फ़ोटो का जो आइकन है वह दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे एल्बम पे क्लिक करना है और अपनी गैलरी से जो भी फ़ोटो है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमारा फ़ोटो यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ पे मैं अपने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, पहले फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद सिग्नेचर को भी बताऊँगा कैसे चेंज करना है। देखिए, हमने अपना फ़ोटो का यहाँ पे फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया, हमारा फ़ोटो आ चुका है। और फ्रेंड्स, आपसे कई तरह के साइज़ में photo ka size जो है वहाँ पे मांगा जाता है, जैसे कि पिक्सल में मांगा जाता है, या फिर mm में मांगा जाता है, या सेमी में मांगा जाता है, या इंच में मांगा जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस अवेलेबल है जो आप आसानी से यहाँ से अपनी फ़ोटो को रिसाइज कर सकते हैं उस साइज़ में जो साइज़ वहाँ पे मांगा जा रहा है। तो उसके लिए आपको करना क्या है फ्रेंड्स, सिंपली यहाँ पे अगर पिक्सल में मांगा जा रहा है तो यहाँ पे पिक्सल पे क्लिक करना है और जो भी साइज़ वहाँ पे लिखा हुआ है उस डॉक्यूमेंट में, यानी जो भी साइज़ मांगा जा रहा है उस साइज़ को आपको करना क्या है, जैसे कि यहाँ पे वो साइज़ लिखा है तो मैं इसे हटा दूँगा। और मान लीजिए कि आपकी वहाँ पर साइज़ मांगा जा रहा है 435, मान लीजिए कि 435 वहाँ पे लिखा है, यानी जो भी वहाँ पे लिखा होगा फ्रेंड कि हाँ इतने इंच में या इतने पिक्सल में या इतने mm में या इतने जो सेमी होता है उसमें चाहिए, तो आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि हमारा फ़ोटो साइज जो है इतना मांगा जा रहा है, 435 इंटू 435 कर लेंगे, यानी हाइट कितना मांगा जा रहा है और उसका चौड़ाई जो है वो कितना मांगा जा रहा है, तो ये दोनों देख लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे मैं इसको भी 435 कर लेता हूँ, दोनों को एक बराबर कर देता हूँ, ठीक है, इतना ही मांगा जा रहा है और इसको ओके कर देंगे। तो देख सकते हैं हमारा फ़ोटो साइज़ जो है चेंज हो चुका है। देख सकते हैं हमारा फ़ोटो साइज़ चेंज हो चुका है। आप चाहें तो इसे ऊपर नीचे करके मैनेज कर सकते हैं। अगर फ़ोटो आपका पहले से क्रॉप नहीं है तो आप इसे क्रॉप भी यहाँ से कर सकते हैं ऊपर नीचे सरका के, ठीक है। तो देख सकते हैं हमारा जो फ़ोटो साइज़ है यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स मान लीजिए ये तो पिक्सल में रहा, mm में मांगा जा रहा है तो mm पे क्लिक करना है और सी वही प्रोसेस करना है। आपको यहाँ पे जो भी mm साइज वहाँ पे लिखा है, आपसे जो भी फॉर्म फिलअप कर रहे हैं वहाँ पे साइज़ लिखा होगा कितने साइज़ में चाहिए, तो उस साइज़ को यहाँ पे एंटर कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे 102.5 लिखा हुआ है और इधर 100.2 लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आपको यहाँ पे टाइप कर लेना, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे ये हट जाएगा। अब आपको मान लीजिए 105.5 कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमारा साइज मांगा जा रहा है 109.5 इतना मांगा जा रहा है। ये ऑटोमेटिकली जो है फ्रेंड्स चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं जैसे हमने यहाँ पे ये साइज यहाँ पे mm में डाला तो ये चेंज हो गया। मान लीजिए आपका सेमी में अगर मांगा जा रहा है फ़ोटो तो आपको सेमी पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कितना सेमी में वो मांगा जा रहा है वो साइज यहाँ पे एंटर कर लेना। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मान लीजिए हमारा मांगा जा रहा है 18.25 और यहाँ पे कर लेते हैं 15.20, ठीक है, 20 कर दिया, नहीं हो रहा है, 22, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर देंगे। अब देख सकते हैं ये हमारा सेमी में चेंज हो गया, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि इंची में मांगा जा रहा है तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको इंची पे क्लिक करना है। अब कितना इंची का आपका फ़ोटो वहाँ पे मांगा जा रहा है वो इंची आपको देख लेना है, वहाँ पे साइज लिखा रहेगा और यहाँ पे वो एंटर कर देना है। जैसे कि हमारा ये जो विद है फ्रेंड तो इसको हम कर देंगे 8, ठीक है, और इसको कर देंगे 2। जैसे मान लीजिए हम इतना करना चाहते हैं, या फिर इसका साइज हम कर लेंगे 8 है तो इसको कर लेंगे 6, ठीक है, ओके कर देंगे। देख सकते हैं ये हमारा कुछ इस तरीके का फ़ोटो हो चुका है, यानी साइज इंच में अब चेंज हो गया। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप अपने पिक्सल में भी और mm में, सेमी में, इंच में चेंज कर सकते हैं। और फिर इसको जब आप चेंज कर लें तो उसको सेव करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है, ये आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। और मान लीजिए फ्रेंड्स कि अगर आपका वो कहीं ऐसा फॉर्म भर रहे हैं जिसमें आपको केबी में आपका फ़ोटो साइज मांगा जा रहा है, सिग्नेचर मांगा जा रहा है, तो वहाँ पर आपको करना क्या है, तो उसके लिए फ्रेंड्स मैं वो भी बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जैसे मान लीजिए तो हमारा हो गया। अब यहाँ पे अगर हमारा सिग्नेचर है तो सिग्नेचर को यहाँ पे मांगा जा रहा है फ्रेंड, तो मैं इसे दोबारा से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से उसी पे क्लिक करेंगे फ़ोटो वाले आइकन पे। अब यहाँ पे एल्बम पे जाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स उस सिग्नेचर को हम सेलेक्ट कर लेंगे जिसको यानी जिसका जिसको अपलोड करना है, ठीक है फ्रेंड। तो वो सिग्नेचर यहाँ पे हमने ला दिया। अब इसका भी साइज सेम उसी तरह के से आप चेंज कर पाएंगे। जैसे कि पिक्सल में मांगा जाए तो पिक्सल पे क्लिक करना है, यहाँ पे उस साइज को एंटर कर देना हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको सिंपली कर लेना है, साइज चेंज करके यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके अपने गैलरी में सेव कर लेना है। तो अब इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। और मान लीजिए कि आपकी जो फ़ोटो है या सिग्नेचर है उसका जो साइज़ है kb में मांगा जा रहा है, 20 kb, 40 kb, 25 kb, 50 kb। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैं एक और ऐप इंस्टॉल कर रखा हूँ, इसे ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करने के बाद से फ्रेंड्स इसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती है, वहाँ से इस ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अब यहाँ पे चूज फोटो पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही क्लिक करेंगे, एल्बम पे क्लिक करेंगे, अब उस सिग्नेचर वाले फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये हमारा सिग्नेचर जो है आ चुका है। यहाँ पे फ्रेंड्स आने के बाद से अब आपको करना क्या है, देख सकते हैं आपको यहाँ पे नीचे की तरफ लिखा हुआ है KB, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे KB लिखा हुआ है। अब इस पे तीर वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे MB लिखा हुआ है। तो अगर आपसे KB में मांगा जा रहा है कि आपकी फ़ोटो साइज इतने KB की यानी 20 KB का होना चाहिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे 20 KB type करूँगा। देखिए यहाँ पे 20 टाइप कर दूंगा, यहाँ पे KB select करूँगा, ओके कर दूंगा, ठीक है। अब ये हमारा KB में हो चुका है, देख सकते हैं ये KB में हो चुका है। अब आपको करना क्या है, कंप्रेस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही कंप्रेस पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थोड़ा वेट कर लेना है, थोड़ा सा वेट करना है और ये आपकी साइज को चेंज कर देगा। देख सकते हैं साइज चेंज हो चुका है। अब इसको ये हमारा जो है KB में हो चुका है, ठीक है। अब KB में होने के बाद से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितना हमारा KB का हो गया, 19.72 KB का ये हो गया, यानी हमारा 20 KB का ये बन चुका। अब आपको सिंपली सेव्ड वाले बटन पे क्लिक कर देना है और ये जैसे ही सेव्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद है। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।